दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Manthan में। दोस्तों, आज हम लोग एक नई सीरीज चालू कर रहे हैं जिसके तहत हम लोग देश भर में जितने भी रोजगार आ रहे हैं उसके बारे में आपको जानकारी प्रदान करेंगे, क्योंकि सभी लोग हम एग्जाम की तैयारी करते हैं किसी नौकरी पाने के लिए। अगर आपको सही नौकरी की जानकारी नहीं हो तो वहाँ पे आपको नौकरी नहीं मिलती है। इसलिए हम लोग इंडिया में जितने भी इंपॉर्टेंट जो हमारे रोजगार आएंगे, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की होगी चाहे स्टेट गवर्नमेंट की होगी, वो हम लोग आपको रेगुलर बेसिस पर प्रोवाइड करेंगे। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं आज का फर्स्ट एम्प्लॉयमेंट जानकारी। तो सबसे पहले आज हम लोग बात करेंगे Delhi subordinate services selection board, जिसका कि नाम है दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड। इसमें जो करीब बहुत सारी भरपूर जो है नौकरियां अभी के लिए आवेदन मांगा गया है। यहाँ करीब 7,236 वैकेंसीज हैं। और किस किस कैटेगरीज में है, तो वैकेंसीज है हमारी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स के लिए, जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट्स के लिए, साथ में assistant teachers, counsellors, head clerk, patwari के लिए। ये जो नौकरियां हैं काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि सभी में लगभग ग्रेड बी या उनसे ऊपर की सैलरी इसमें प्रोवाइड की जा रही है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है आप सभी लोगों के लिए। और जहां तक रही बात इसमें एलिजिबिलिटी के लिए, तो ये जो है अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग वेरिएशन है, वो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। जहां तक रही बात उम्र की, तो यहाँ पे ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की जो उम्र है वो 32 साल मैक्सिमम लिमिट है। जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की 27 साल उम्र मैक्सिमम है, 28 से 27 साल। और बाकी चारों की assistant teachers, counsellor, head clerk और असिस्टेंट टीचर्स के लिए इसमें जो है मैक्सिमम उम्र है 30 साल। और पटवारी की जो उम्र है वो 21 से 27 साल तक है। दोस्तों, सबसे पहले बात, जब भी आपको एग्जाम का फॉर्म भरे तो उसकी जो है लास्ट डेट के बारे में सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। तो इसकी जो लास्ट डेट है वो है 24 जून की। आपको लास्ट डेट तक बिल्कुल इंतजार नहीं करना है। आप जैसे भी आपको मौका मिले, टाइम मिले, चुपचाप जाकर के सबसे पहले इसके बारे में अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि लास्ट में अप्लाई करने से कई बार आपका आवेदन पूरा नहीं हो पाता है। और जहां तक रही बात दोस्तों सैलरी की, तो सैलरी काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि इसमें ग्रेड बी है, उससे ऊपर की आपकी सैलरी इसमें प्रोवाइड की जाएगी। और इसमें एप्लीकेशन फ़ी भी काफ़ी कम है, मात्र है 100 रुपये हमारे जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए। साथ ही हमारे एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई भी इसमें फीस नहीं है। अब दोस्तों जहां तक रही बात इसकी एग्जामिनेशन की, तो वो सिलेक्शन प्रोसेस होगा जिसमें ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है, ऑफलाइन बिल्कुल फॉर्म नहीं भरना है, ऑनलाइन अप्लाई करना है। और ये रही वेबसाइट, यहाँ पे जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। ये भी हम लोग आपको दिखाएंगे कि कैसे अप्लाई करना है। और जहाँ तक रही बात इसमें सिलेक्शन प्रोसेस में दो टीयर में एग्जाम होगा। फर्स्ट टीयर ऑब्जेक्टिव होगा, उस थोड़ा बहुत आपको उसके बारे में डिटेल से थोड़ा सा दिखाएंगे कि क्या क्या पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर। और टू सेकंड टीयर में सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन होगा। तो चलिए देखते हैं थोड़ा इसके नोटिफिकेशन के डिटेल से थोड़ा देखते हैं। दोस्तों ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो DSSSB के द्वारा ये प्रकाशित किया गया है। इसमें आप देख सकते हैं कि जो क्लोजिंग डेट है वो करीब 24 तारीख की है, 24 जून की है, इसलिए आप अभी जाकर के अप्लाई कर दीजिए। और यहाँ पे आप जैसा आप देख सकते हैं, यहाँ पे ग्रेजुएट टीचर्स जो है हमारे हिंदी में, हमारे नेचुरल साइंस में, मैथ्स में, सोशल साइंस में, यहाँ पे के लिए के लिए और भी कई सारे के लिए आवेदन मांगा गया है।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं ग्रेड पे काफ़ी बढ़िया है कि जो करीब छियालीस सौ ग्रेड पे भी है, इसमें मतलब आपको इन हैंड करीब साठ हज़ार से ऊपर आपको सैलरी दिल्ली में मिल जाएगी। और साथ में हमारे नर्सरी टीचर की जो असिस्टेंट टीचर है उनकी भी बयालीस सौ है। तो अगर आप में क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं तो बिल्कुल जाकर के इसमें आप अप्लाई कर लीजिए। और यहाँ पे अगर आप आगे बढ़ेंगे तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बताया गया है, जिसमें अलग-अलग आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से यहाँ पे आप जाके देख सकते हैं, डिटेल से देख सकते हैं। और नंबर ऑफ वैकेंसीज भी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसलिए आपके चयन होने की काफ़ी संभावना काफ़ी बढ़ जाती है। तो आज ही जाकर के आप यहाँ पे अपने हिसाब से रिक्वायरमेंट देखिए कि क्या आपकी क्वालिफिकेशन है, उसी हिसाब से आप जाकर के अप्लाई कर दीजिए। तो थोड़ा और देखते हैं अलग-अलग चीज़ के बारे में। यहाँ पे जैसा हमने बताया कि फ़ीस मात्र सौ रुपये है, तो काफ़ी सही है कि अगर फीस भी ज़्यादा नहीं भरना है, आराम से आप सौ रुपये में आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और थोड़ा सा एग्जाम के बारे में देखते हैं। जो फर्स्ट ईयर एग्जामिनेशन होगा इसमें जनरल अवेयरनेस पूछा जाएगा, साथ में general intelligence and reasoning ability, arithmetical and numerical ability, साथ में Hindi language comprehension, English language and comprehension. ये नॉर्मली आप सभी एग्जाम के लिए जो तैयारी करते हैं तो इसी के लिए यही तैयारी की जाती है, तो वो नॉर्मल है, अलग से कुछ पूछना नहीं है, ना पढ़ना है इसके लिए कुछ खास। तो आप जाके एग्जाम बिल्कुल अप्लाई कर दीजिए और दे दीजिए। और जो हमारा टीयर टू एग्जामिनेशन है वो हमारा सब्जेक्टिव होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं वो सब्जेक्टिव एग्जामिनेशन है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस किया जा चुका है। रिजर्वेशन बेनिफिट्स भी जो है E W S, S C S T, O B C, P W के जो मिलती है वो भी यहाँ पे प्रोवाइड की जा रही है। वो जितनी भी यहाँ पे रिलैक्सेशन है एज की वो आपकी कैटेगरी के हिसाब से यहाँ पे पाँच साल है एस सी एस टी के लिए, ओ बी सी के लिए तीन साल है, पी डब्ल्यू के लिए दस साल है, और P W D, W D with S C S T के पंद्रह साल, P W D O B C के लिए तेरह साल यहाँ पे जो यहाँ पे रिलैक्सेशन प्रोवाइड की जा रही है। और साथ में और कुछ कुछ देखते हैं जो भी एग्जाम के लिए काफ़ी यहाँ महत्वपूर्ण है इस के लिए। ये कुछ कुछ यहाँ पे जो बताया गया है कि यहाँ पे क्या क्या मिसकंडक्ट नहीं करना है एग्जामिनेशन के लिए, वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। दोस्तों यहाँ पे जो फर्स्ट जो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन होगा टीयर वन में, यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन आपको लाना है, मतलब मिनिमम मार्क्स आपको इतने इतने लाने हैं तभी आपका सिलेक्शन होगा। तो आप इसके बारे में देख सकते हैं। और साथ में यहाँ पे जो है एक इंटरव्यू लिया जाएगा बाद, बाद में, जिसमें कि कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं होगा। दोस्तों चलिए अब चलते हैं हम लोग इनके इसके वेबसाइट पे चल के देखते हैं कि कैसे आवेदन भरना है। दोस्तों ये जो है Delhi subordinate services selection board का ये ऑफिशियल वेबसाइट है, लेकिन यहाँ पे आप जा करके आपको अप्लाई नहीं करना है। अप्लाई आप करेंगे यहाँ पे जे D S S S B online dot N I C dot nic पे आप जाकर ये अप्लाई आपको कर सकते हैं। यहाँ पे आपको पहले न्यू रजिस्ट्रेशन करना है, साथ में आप यहाँ पे रजिस्टर करने के बाद जब आप यहाँ पे लॉगिन करके अपना पूरा फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपको प्रीवियस पेपर देखना है या फिर आंसर शीट देखनी है तो वो यहाँ पे क्वेश्चन बैंक और आंसर कीज यहाँ पे दे रखा है, वहाँ पे जाकर के आप बिल्कुल जाके देखिए ताकि आपको इस, इस एग्जाम के बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको ये हमारी जानकारी नौकरी के लिए काफ़ी बढ़िया लगी होगी। अगर अच्छा लगा है तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फिर आगे मिलते हैं और भी बढ़िया जानकारी के साथ। धन्यवाद।